फ्रेंड्स, आज के इस टॉपिक में हम बात करेंगे जीएसटी के ऊपर। जैसा कि हम सभी जानते हैं, जीएसटी को लगे हुए पूरा एक साल कंप्लीट हो गया है। Gst ki nayi dare 27 जुलाई से लागू होने वाली हैं। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे जीएसटी से रिलेटेड नई दरों के बारे में कि इन दरों के लगने से किन वस्तुओं पर ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा और वो सस्ती होने वाली चीज़ें कौन सी हैं। चुनाव के ठीक पहले सरकार ने आम आदमी को बड़ी राहत देने की कोशिश की है। जीएसटी परिषद ने कुछ ज़रूरी चीज़ों पर टैक्स की दर को कम कर दिया है, जैसे कि रेफ्रिजरेटर, वॉशिंग मशीन और छोटे टेलीविज़न सहित कई ऐसे सामानों पर जीएसटी की दर 28 फीसदी से घटाकर 18 फीसदी कर दी गई है। तो चलिए जानते हैं इस अपडेट के बारे में, शुरू से आखिर तक जुड़े रहिए इस वीडियो के साथ। रेफ्रिजरेटर, वॉशिंग मशीन और छोटे टेलीविज़न के साथ कई ऐसे सामानों पर जीएसटी की दर 28 फीसदी से घटाकर 18 फीसदी कर दी गई है। कर की इन दरों में कटौती करने के अलावा जीएसटी परिषद ने कई सामानों पर से कर समाप्त भी कर दिया है, जिसमें कि सैनिटरी नैपकिन, राखी, फोर्टिफाइड मिल्क और पत्थर, मार्बल और लकड़ी से बनी मूर्तियाँ शामिल हैं। दिल्ली में हुई बैठक में डेढ़ करोड़ से कम टर्नओवर वाले करीब 80 लाख व्यापारियों को बड़ी राहत दी गई है। ऐसे करदाता अब कर का भुगतान हर महीने करेंगे, मगर इन्हें तिमाही रिटर्न दाखिल करने की सुविधा होगी। ऐसे करदाताओं की संख्या कुल करदाताओं की 93 परसेंट है। इन छोटे डीलरों से कुल राजस्व का 16 परसेंट की प्राप्ति होती है। चलिए जानते हैं कि वो कौन सी चीज़ें हैं जिन पर जीएसटी नहीं लगाया जाएगा। सैनिटरी पैड, पौष्टिक तत्व मिश्रित दूध, बिना नग वाली राखी, दस्तकारी के छोटे सामान, पत्थर, लकड़ी, मार्बल की मूर्तियाँ, फूल झाड़ू, साल की पत्तियाँ, भारत सरकार द्वारा जारी होने वाले सिक्के, ये सभी चीज़ें अब जीएसटी से फ्री होंगी। इसके अलावा मखमल के कपड़े, हैंडलूम दरी, फर्टिलाइज़र के इस्तेमाल होने वाली फास्फोरिक एसिड, बुनी हुई कैप और एक हज़ार से कम कीमत वाली कैप और फीत प्रिंटेड कपड़ों पर अब 12 से सिर्फ 5 परसेंट का टैक्स दिया जाएगा। अब 12 से सिर्फ 5 परसेंट का टैक्स लगाया जाएगा। इसके अलावा बांस से बने फर्श, पीतल वाला केरोसिन स्टोव, हस्तशिल्प से बना सामान, हाथ से चलने वाला रबर रोलर, जिपर, शीशे, स्टोन आर्ट, पीतल, लोहे, हैंडीक्राफ्ट लैंप, प्राकृतिक गोंद से बना सामान, पेंटिंग वाली लकड़ी का फ्रेम, फोटोग्राफ, तांबे और एल्यूमीनियम से बनी कलाकृतियों पर 18 से 12 परसेंट का टैक्स लिया जाएगा।
इसके अलावा एक हज़ार रुपये मूल्य तक के जूते, चप्पल, एथेनॉल, सॉलिड बायोफ्यूल पर 18 से 5 परसेंट का टैक्स लगाया जाएगा। वहीं पर परफ्यूम, सौंदर्य प्रसाधन, टॉयलेट का सामान, छोटे टीवी, पानी गर्म करने वाला हीटर, बिजली से चलने वाली press machine, refrigerator, lithium iron battery, mixer grinder, बाल सुखाने वाले उपकरण, दाढ़ी बनाने वाली machine, vacuum cleaner, water cooler, दूध की chilling plant, concrete mixer lorry, juice निकालने वाली मशीन, आग से बचाव के वाहन, मिक्सर ग्राइंडर, जूस निकालने की मशीन आदि पर 28 से कम करके 18 परसेंट का जीएसटी लगाया जाएगा। इसके अलावा हॉस्पिटैलिटीज़ एरिया को भी बड़ी राहत दी गई है। सेवा क्षेत्र की इकाइयों की सुविधा के लिए भी कुछ निर्णय किए गए हैं। होटल के कमरों पर अब जीएसटी उनकी घोषित किराए के बजाय वास्तविक रूप से वसूले गए किराए पर लगेगा। अभी सात हज़ार पाँच सौ रुपये से अधिक के कमरों पर 28 प्रतिशत और ढाई हज़ार से साढ़े सात हज़ार रुपये के बीच के कमरों पर 18 प्रतिशत और एक हज़ार से ढाई हज़ार रुपये के बीच की दर के कमरों पर 12 प्रतिशत की दर से जीएसटी लगाया जाता है। इसी तरह ई बुकिंग की आपूर्ति पर टैक्स की दर 18 से घटाकर 5 परसेंट कर दी गई है। इन दरों में इन अमेंडमेंट और कटौतियों से सरकार के खजाने में सालाना आठ हज़ार से दस हज़ार करोड़ के राजस्व वसूली प्रभावित होगी। जीएसटी परिषद की अगली बैठक 4 अगस्त को होनी है और ये Gst ki nayi dare 27 जुलाई से लागू कर दी जाएंगी। तो फ्रेंड्स, ये था आज का हमारा वीडियो जीएसटी के अपडेट्स को लेकर। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। अगर आप लॉ से रिलेटेड किसी टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। मैं कोशिश करूंगी आपके मनपसंद टॉपिक पर वीडियो जल्द से जल्द लेकर आऊँ। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच.